सोने के दाम सातवें आसमान को छू रहे हैं, ठीक वैसे ही जैसे कोरोना के समय में बढ़े थे। लेकिन ऐसा क्यों हो रहा है? सोने चांदी के दाम बढ़ने की वजह क्या है? आखिर क्यों ये आम आदमी की पहुंच से दूर हो रहा है और इस साल के अंत तक इसका क्या रेट होने वाला है? सोने और चांदी के दाम जो कि हर दिन बदलते हैं, आज के अगर सोने के दाम की बात करें तो ये लगभग छियासठ हजार आठ सौ चौंतीस रुपये प्रति 10 ग्राम पर चल रहा है। रेट चार्ट को भी देखा जाए तो 18 मार्च 2024 के बाद में लगातार सोना नए रिकॉर्ड बना रहा है। यह लगभग सड़सठ हजार के लेवल को छू चुका है। ठीक वैसे ही चांदी भी बढ़कर चौहत्तर हजार रुपये प्रति किलोग्राम के लेवल पर है। सोने के दाम पर कई अंतर्राष्ट्रीय परिबल है जो कि असर डालते हैं, जिसकी वजह से सोना लगातार बढ़ता या घटता है। जैसे कि यूएस फेडरल रेट्स, अमेरिका में ब्याज दरों का असर सोने पर होता है। जैसे हमारे यहाँ पर केंद्रीय bank reserve bank of India ब्याज दरों को कंट्रोल और रेगुलेट करता है, ठीक वैसे ही यूएस फेडरल बैंक भी जब ब्याज दरें बढ़ाता है तो सोने में निवेश कम हो जाता है, सोने की मांग कम होने लगती है, जिससे कि गोल्ड के दाम भी घट जाते हैं। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि आप एक गोल्ड के निवेशक हैं और ब्याज दरें बढ़ने से बैंक में निवेश पर ब्याज बढ़ गया है, तो ऐसे में आपका झुकाव बैंक की एफडी की तरफ बढ़ेगा। आप अपने पोर्टफोलियो को गोल्ड से निकालकर बैंक में निवेश करेंगे। ऐसा होने पर सोने की जो मांग है वो भी घट जाएगी और ऐसा होने पर सोने का रेट भी कम हो जाएगा। सोने की सप्लाई मांग से ज़्यादा हो जाने पर सोने का रेट घटने लगते हैं। इस साल आखिरी मीटिंग में यूएस फेडरल बैंक ने ब्याज दरों में कोई भी बढ़ोतरी नहीं की है। ऊपर से इस बात के संकेत दिए हैं कि इस साल ब्याज दरें दो बार घटाई जा सकती है, जिससे पता चलता है कि निवेशक सोने में अपने निवेश को बरकरार रखेंगे, क्योंकि एफडी पर ब्याज कम मिलेगा तो निवेशक अपना पैसा गोल्ड या किसी और मार्केट में निवेश करेगा। स्टॉक मार्केट, अंतर्राष्ट्रीय और घरेलू शेयर बाजार का असर भी सोने के रेट पर होता है, क्योंकि गोल्ड और एफडी के बाद में स्टॉक मार्केट निवेश का बड़ा माध्यम है। जोखिम उठाने वाले निवेशक इक्विटी मार्केट में निवेश करते हैं, लेकिन जब शेयर बाजार में जोखिम बढ़ने लगता है तो निवेशक अपने पोर्टफोलियो को फिजिकल अथवा डिजिटल गोल्ड में डाइवर्ट करते हैं। आपने नोट किया होगा, जब भी शेयर बाजार में जोखिम का माहौल बनता है तो अचानक से सोने की कीमतें बढ़ने लगती है। ठीक वैसा ही हमने कोविड नाइन्टीन की जो महामारी थी उसमें भी देखने को मिला, जब सोने और चांदी के जो दाम थे वो ऑल टाइम हाई पर थे। अभी का घरेलू शेयर बाजार भी कुछ ऐसा ही है। शेयर मार्केट कहीं ना कहीं जोखिम भरा ही है, क्योंकि जल्दी लोकसभा चुनाव होने वाले हैं। अन्य देशों के स्टॉक मार्केट की बात करें तो वहां पर भी कई वेस्टर्न कंट्रीज में मंदी के माहौल की वजह से भी निवेशक जो है गोल्ड पर दबाव बना रहे हैं, जो कि कीमतों में वृद्धि का कारण बनता हुआ नजर आ रहा है। इसके बाद में है अंतर्राष्ट्रीय तनाव। जी हाँ, दो या दो देशों से अधिक देशों के बीच में जो तनाव होता है, भू राजनीतिक तनाव होता है, इसका असर शेयर बाजार, करेंसी रेट और गोल्ड के मार्केट पर गंभीर रूप से असर डालता है।
देशों के बीच में जो भू राजनीतिक तनाव होता है उसका गोल्ड पे सीधा संबंध असर देखने को मिलता है। जब भी ऐसी स्थिति पैदा होती है तो ज़्यादातर देश की जो केंद्रीय बैंकें होती है वे अपना गोल्ड रिजर्व बढ़ाने लगती है। यहाँ तक कि हमारे देश का जो केंद्रीय बैंक है आरबीआई भी गोल्ड की भरपूर खरीदारी कर रहा है, जिससे कि मांग में तेजी होती है और सोना जो है महंगा होने लग जाता है। अभी की स्थिति को देखें तो भी प्रति साल किसी न किसी देश के बीच में तनाव देखने को मिल रहा है, फिर चाहे वो भारत चीन हो, रूस यूक्रेन हो या कोई भी देश हो। ये सब जोखिम वाले परिबल होते हैं जो कि सोने के दाम को हरी झंडी दिखाने का काम करते हैं और इससे सोने का दाम बढ़ता है। बात करें साल 2024 की तो 2024 के अंत तक सोने का दाम सत्तर से बहत्तर हजार रुपए के बीच में रह सकता है, जबकि चांदी की कीमत अस्सी हजार के लेवल को पार करने की उम्मीद एक्सपर्ट की ओर से भी बताई जा रही है। अगर आप भी लंबे समय के लिए सोने में निवेश करना चाहते हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है। सोने के दाम में अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। हालांकि ये अभी जो लेवल है इससे चार से पाँच हज़ार रुपये का जो डिफरेंस देखने को मिल सक, मिल सकता है इस साल के अंत तक। इससे ज़्यादा सोने में आगे बढ़ने की गुंजाइश नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं सोना जो है सेफ इन्वेस्टमेंट के तौर पर काफ़ी अच्छा रिटर्न दे सकता है। उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अपने दोस्तों मित्रों के साथ में फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम के जरिए इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो को एक प्यारा सा लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। कोई सुझाव है तो नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।